स्वागत है और बात भोपाल की करते हैं, जहाँ मध्यप्रदेश गान पर सीएम मोहन यादव ने सवाल खड़े कर दिए हैं। राज्य गीत संस्थाओं के गीत पर खड़े होना समझ से परे है। कोई भी गीत अपना गीत और गान बना लेता है, सिर्फ राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत पर ही आपको खड़े होना चाहिए। और ये कार्यक्रम के दौरान का दरअसल मामला है, जब मध्यप्रदेश गान पर अधिकारी खड़े होने लगे तो इस दौरान मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आपत्ति दर्ज करवा दी। उन्होंने कहा कि कोई भी राज्य गीत राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत के बराबर नहीं हो सकता, केवल राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत पर ही खड़े होना चाहिए।
ये ऐसे कई सारे छोटे छोटे ऐसे, लेकिन ये परमात्मा की कृपा है। आप अपने जीवन में, ये तो मेरे को लगता तो मैंने कर दी। जैसे अभी आपने यहाँ कहा कि हमको राष्ट्रगान या जो वंदे मातरम, एक तरह से वो राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत के समय ही खड़े रहना चाहिए, वो हमारे सबके लिए आदर की चीज। लेकिन एक परंपरा बन गई अब, जैसे हमारा मध्य प्रदेश गान बना, अच्छी बात है, कोई विश्वविद्यालय गान बनाता, कोई कॉलेज का गान बनाता, कोई अलग से कोई संस्थान अपना गान बनाएगा और वो अपने नियम बनाने लग गए कि हम भी राष्ट्रगान की तरह खड़े हो, ये क्या बात हो गई?
तो मध्य प्रदेश के स्थापना दिवस के मौके पर पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दरअसल ये ऐलान किया था कि मध्य प्रदेश के गीत को भी राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत के बराबर ही सम्मान अब से दिया जाएगा। लेकिन आज ये परंपरा टूटी है, क्योंकि उसके पहले लगातार शिवराज सिंह इस पर इस गान के दौरान खड़े रहे, अधिकारी भी लगातार उसका सम्मान करते थे, लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। अब इसके पीछे की वजह क्या रही, ये जरा समझने की कोशिश हम कर लेते हैं। हमारे साथ एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी इस वक्त लाइव जुड़ गए। मनोज जी, क्या वजह इसके पीछे मानी जाए? मुख्यमंत्री की ओर से ये खुद कहा गया कि राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत के बराबर का सम्मान राज्य गीत हासिल नहीं कर सकता, इसलिए खड़े होने की भी जरूरत नहीं है।
देखिए, ये बात तो सच है कि राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान की जब बात करते हैं तो उसके पीछे भारत का संविधान उसके पीछे जुड़ा होता है, उसके पीछे ये भी जुड़ा होता है किस तरह भारत का जो तैयार हुआ हिंदुस्तान, उसमें तमाम तरह की चीजें दिखाई देती है। लेकिन हम उसकी तुलना अपने राष्ट्र का, अपने गान से करें, मध्य प्रदेश का गान हो, Chhattisgarh का गान हो, और अब तो ये भी चल पड़ा है कि अलग-अलग स्कूल कॉलेजेस उनके गान बनने लगे, विश्वविद्यालय के अपने गान बनने लगे। तो स्थिति ये थी कि जब मुख्यमंत्री वहां बैठे हुए थे, राज्य प्रशासनिक सेवा के जो अधिकारी पहुंचे थे, जिन्हें सम्मानित किया गया, जो हाल ही में चयनित हुए हैं, उनको लेकर वो बात कर रहे थे और उसी दौरान जब मध्य प्रदेश गान बजने लगा तो कुछ अधिकारी खड़े हो गए। तो उन्होंने उसको देखते हुए कहा कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए, सबके अपने गान हो सकते हैं, सबका अपना सम्मान हो सकता है। वैसे भी मध्य प्रदेश में रहने वाला अपने राज्य का सम्मान तो करेगा ही, लेकिन अब उसके लिए भी हम खड़े हों या अन्य संस्थान जो अपने अपने गाने तैयार कर लेते हैं उनके लिए भी खड़े हों, तो ये उचित नहीं है, क्योंकि इनकी तुलना राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान से नहीं की जा सकती, यानी वंदे मातरम और जनगण मन से नहीं की जा सकती है। तो बात तो उन्होंने ठीक कही, ये एक चलन सा चल पड़ा था, लेकिन ऐसे बोलने के लिए भी कहीं ना कहीं दम चाहिए, यानी मुख्यमंत्री ने अपना फिर एक बार एक अलग तरह का रवैया दिखाया है और वो चाहते हैं कि राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान का हम सम्मान करें, अपने जो राज्य का गान है उसका भी सम्मान करें, लेकिन सम्मान में ऐसा कुछ ना करें। कुछ दिन पहले आपको याद होगा कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जब थे उस दौरान Madhya Pradesh का गान तैयार हुआ था, Chhattisgarh में Chhattisgarh का गान तैयार हुआ था। फिर होता यह था कि कार्यक्रम के दौरान सभी अधिकारी या बाकी लोग खड़े हो जाया करते थे। तो मुझे लगता है कि आज उस पर उन्होंने विराम लगा दिया और एक नई लाइन खड़ी कर दी। और मुख्यमंत्री का इसके पीछे मकसद यही है कि राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान का हम भरपूर सम्मान करें।
शुक्रिया आपका मनोज जी। तो राष्ट्रगीत या राष्ट्रगान की बराबरी पर Madhya Pradesh का गान नहीं हो सकता है, दूसरा कोई गान नहीं हो सकता। एक।